मध्यप्रदेश के दमोजिले में स्थित हलगज ग्राम पंचायत आज जल और स्वच्चता प्रबंधन की एक मिसाल है एक साल पहले तक गाउं में जल और स्वच्चता को लेकर अपेक्षित परिणाम नहीं मिल पाए थे कई शौचालय अनूपियोगी हो गए थे गलियों में साफ सफाई नहीं दिखाई देती थी गाउं में पानी की टंकी होने के बावजूद उसका बहतर प्रबंधन नहीं हो पा रहा था पिछले साल से वाटर एड ने इस गाउं में काम शुरू किया एक रणनीती बनाते हुए विभिन विभागों के साथ समनभयकर काम को आगे बढ़ाया गया गाउं में ग्राम जल एवं स्वच्चता समीती के सदस्यों तथा पंचायत प्रतिनिधियों का प्रशिक्षन महिल गाउं में शिक्षकों एवं बच्चों के साथ समवाद किये गए गाउं में ट्रांजिट वॉक सोशल मैपिंग और एम वाटर एप के माध्यम से डोर टू डोर सर्वे कर जरूरतों एवं प्राथमिक्ताओं की पहचान की गई रातरी चौपाल, रैली और कारेशालाओं के माध्यम से लोगों को जागरू किया गया जल और स्वच्चता को लेकर ग्राम कार्य योजना बनाई गई जन सहभागिता और पंचायत एवं सरकारी विभागों के समन वैसे अब गाउं में बदलाव दिखाई दे रहे हैं पंचायत के जनपरत निधी के नाते मैंने संस्ता को पूरा सहयो किया है और यहाँ पर भूत अच्छा काम हुगा है दो आज तक मैंने नहीं देखा गाउं में स्थित पानी की टंकी को मल्टी विलेज योजना के तहट विक्सित किया गया और इसके बहतर प्रबंदन के उपाई किये गए यहाँ के सभी घरों में नल कनेक्शन के माध्यम से पानी की सप्लाई की जा रही है गाउं खुले में शौट से मुक्त हो गया है दिव्यांग सदस्यों वाले परिवारों के लिए दिव्यांग फ्रेंडली सोचाले बनाए गए है सभी घरों में नल के पास प्लैटफॉर्म बने हुए है और ग्रेव वाटर के प्रबंदन से गलियों में पानी नहीं फैलता गरों के बाहर प्रेटफॉर्म बन रहे हैं उसमें यह हुआ कि जितना भी ग्रेव वाटर है सब को एक साथ एकटा करके फिर उसको नाली के माध्यम से हम लोग सोख प्रेट में अंदर कर रहे हैं डाल रहे हैं ग्रामीन ग्रेव वाटर का उप्योग किचन गार्डन में भी कर रहे है यहां सरकारी भावनों में रेन वाटर हर्वेस्टिंग लगाए गये है किशोरियों को व्यक्तिगत साफ सफाई और स्वचता पर प्रशिक्षन दिया जा रहा है ग्राम चल एवं स्वचता समीती द्वारा जलकर का निर्धारन किया गया है और उसकी नियमित वसूली होती है स्वचता समू की सदस्यो एवं स्वयम सेवक द्वारा जल का गुणवत्ता परिक्षन किया जाता है ग्रामीन अब जल और स्वचता के महत्व को समझने लगे है गाउ में आए इस बदलाव से ग्रामीन खुश है और वे अन्य गाउं के लिए प्रेरख बन गए हैं कर दो